नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में सतीश चंद्र आपका दोस्त आज फिर आज एक न्यूव वीडियो के साथ दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि हमारा मॉबाइल फोन या फिर कंप्यूटर लेप्टाप किस किस पिरकार से हैक हो सकता है जिया दोस्तों तो आज हम लोग इसी टॉपिक पर बात करेंगे तो बने रही है हमारे वीडियो में और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को भी प्रेश कर ले ताकि जब भी कोई इस परकार की वीडियो बनाओ तो सबसे पहले मिले आपको तो चलते हैं दोस्तों टॉपिक की तरह और बात करते हैं कि हमारा मोबाइल फोन किस परकार से हाइक हो सकता है तो हम उसको किस परकार से बचाएंगे हाइक होने से जी हां दोस्तों तो यहां पर सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यदि आप लोग अपने फोन में पास तो लंबा हो जैसे कि माली जी आप अपने अपना नाम डाल दिया उसके बाद आप अपने कोई भी अंक्ड डालेंगे उसके बाद एक जो इस परकार से आपलोक अपना पासवर्ड कोफ करेंगे तभी आपकी नहीं इमेल आईडे हो गई या फिर आपका फोन हो गया तो यदि आप लोग इस प्रकार का प्रोटेक्टिड पासवर्ड डालेंगे तो आपका है नहीं होगा जी हां दोस्तों तो अब दूसरी बात है दोस्तों जैसे की माल लेजे आप लोग कहीं ऐसे इस्थान पर गए जहां पर आप लोग उस एरिया से परचित नहीं है और आपने देखा कि वाइ फ़ाई का आ रहा है तो आप क्या करते हैं कять फरी का भाइपाई हूज करने लगते हैं और दोस्तों जो आजर्इकर हैं ये भी जालब भिछा देते के कि अपना फिरी का वाइ पाइफ्टाइप लेकर और आप की मॉबाय कर सकते हैं तो आप लोग कहीं पर भी जाए तो आई यहाँ जगा पर वाइफंड ना करें जहां जहाँ पर आप लोग परचित नहों और वार से मतलब वाइकिंग हाइकिंग शुरू हो सकती है तो दोस्तों कहीं ऐसी जगा जाएं जैसे रेलवे हो गया या कहीं ऐसी जगा जाएं जहां पर प्रोटेक्टिड वाइफाई हो उसी को कनेक्ट करके आप लोग यूज कर सकते हैं बात करते हैं जैसे कि मान लीजिए आप लोगों ने कोई एपस जैसे थर्ड पाटी वेफसाइट से कोई आपने अपस इंस्टाल कर लिया या फिर आप लोगों के पास कोई लिंक आता है और आपको कहा जाता है कि आपके आपकी लॉटरी लगी या फिर आपको 500 रुपए का कैस बैग मिलेगा या 1000 रुपए कैस बैग मिलेगा किलिक आप लोग क्या करेंगे इस एप्स को डाउनलोड करेंगे जैसे ही उस लिंक पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको थर्ड पार्टी वेफसाइट पर पहुंचा दिया जाएगा और बहां से आप लोगों को एक एप्स इंस्टाल करवाया जाएगा और उसके बाद आपका फोन ए इसे करें क्योंकि यहां दोस्तों क्योंकि यहां पर जो एप्स होते हैं और वहीं से आप लोग इंस्टाल करें ना कि थर्ड पार्टी वेफसाइट पर जाके बहां से कोई ऐसा आप डाउनलोड कर लें जिससे आपका फोन एक्सेस हो जाए हैक हो जाए दोस्तों तो दोस्त तो आप लोगों को मैं यह बता दूँ कि यहां पर आप लोगों को जो भी यदि आपका फोन अपडेट मांगता है तो उसे तुरंत ही इजली से अपडेट कर लेना चाहिए क्योंकि दोस्तों जो मोबाइल कंपनी फोन होती है वो इस बात पर रिसेर्च करती रहती है कि जो है हैं वो अपना काउं सा नया तरीका ढूंड रहे हैं फोन है करने का जियां दोस्तों तो यदि आपका फोन अपडेट मांग रहा है तो उसे तुरंत ही इजली से अपडेट कर लेना चाहिए क्योंकि अपडेटिंग पे आपका नहीं डाटा कहीं जाएगा कुछ नहीं होगा केबल आपका सब्पेर अपडेट हो जाएगा जो भी कंपणी ने सिकॉर्टी आपके फोन के लिए दी है वो आपकी सिकॉर्टी आ जाएंगी और आपका जो ओल्ड वर्जन होगा बो हट जाएगा निव लेटेस्ट वर्जन आ जाएगा और आपका यहां पे डाटा भी मतल में जो पर्मीशन आतीय जैसे कि माल लेब कि मीडिया एक्सेज और लोकैशन एक्सेज इस परकार कि उसमें पर्मीशन अस्चेस है तो आप लोग क्या करते mi Thailand से अलाऊ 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 कर देते और Apps को install कर लेते है लेकं यहां पर आप लोगों को बहुत ही ध्यान देने की बात है कि यदि आप लोग कोई भी इस प्रकार का मतलब कोई भी एपस इंस्टाल करें तो उसमें यह बात देखने की हमारा जो एपस है जो एपस इंस्टाल करने हैं वो किस बात की किस लिए परमीशन मांग रहा है कि उसमें सारा कुछ दिया हुआ होता है क्या क्या चीज एक्सेस करवा रहा है और किस परकार से उसको इंस्टाल करें तो दोस्तों आज़ा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने वेल आइकन को प्रेस करने ताकि सबसे पहले मिले आपको तो मिलते हैं दुस्तों नेक्ट वीडियो में नेक्ट टापिक के साथ तब तक के लिए जाएं दो